Friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, बच्चों के all project, cap, blanket, frock, jacket, sweater, इसके अलावा आप इस पैटर्न को gents half sweater, full sweater, jacket में भी अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो फ्रंट साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतारा, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए पहला फंदा छोड़ेंगे, ऐसे स्पेस में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए एक फंदा बनाया, एक फंदा हमने ऐसे सिलाई में धागे को रोल करके बना लेना है। तो दो फंदे हो गए। फिर इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे इस तरीके से। देखिए तो देखिए ये तीन फंदों में हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। अब नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए पहला फंदा छोड़ेंगे और ऐसे स्पेस में, ये देखिए जो खाली जगह है यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई डालनी है, एक फंदा ये इस तरीके से बनाएंगे, दूसरा फंदा सिलाई में धागे को रोल करके बनाएंगे और फिर तीसरा फंदा इन दोनों फंदों को एक साथ बुन के बनाएंगे। तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और ये देखिए दो का एक कर लेंगे, ये देखिए। फिर नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा छोड़ेंगे, ऐसे देखिए स्पेस में आएंगे, खाली जगह पे ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, दूसरा फंदा ऐसे सिलाई में धागे को लपेट के और फिर देखिए तीसरा फंदा इन दोनों को एक साथ बुन के, ये देखिए धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये देखिए इस तरीके से ये एक फंदा बना, एक धागा एक बार सिलाई में धागे को लपेटेंगे, दूसरा फंदा, फिर दोनों फंदों को एक साथ बुन लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा आगे करेंगे, स्पेस में सिलाई डालेंगे। ये देखिए ये एक फंदा बना दिया, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के और तीसरा फंदा इन दोनों फंदों को एक साथ बुन के, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर यहाँ पे पैटर्न डालेंगे।
लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे फर्स्ट रो में हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। बैक साइड से देखिए सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा उल्टा आया है बैक साइड से सीधा आ जाएगा, धागा अपनी साइड। अब देखिए ये पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, तो इनमें से देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा आ जाएगा, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, इनमें से दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा हमने बिना बुने उतार लेना, फिर धागा पीछे करेंगे। फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा उल्टा है बैक साइड से सीधा आएगा, धागा अपनी साइड। देखिए जो फ्रंट साइड से जिन फंदों में पैटर्न डाला है इनमें से देखिए बैक साइड से दो फंदे उल्टे, एक फंदा बिना बुने, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे और एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है तो देखिए थर्ड रो में भी इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे। देखिए एक फंदा हमने बिना बुने उतारा, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो का एक कर लेना है, ये दो का एक करेंगे। ये देखिए ये फंदे हमने उल्टे बुनने, दो का एक करना है और उल्टा बुनना है फंदा, फिर धागा पीछे करेंगे। और देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको देखिए इस फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे इस तरीके से, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट फंदा देखिए जो उल्टा दिखाई दे रहा है इसको हम उल्टा ही बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा हमने ये बिना बुने उतार लेना है, जो बिना बुना उतारा था हमने इसको हम ऐसे ही बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे और धागा अपनी साइड है। ये देखिए इस तरीके से इन फंदों को उल्टा बुनना है। ये दो का एक कर दिया, धागा पीछे। अब जो बिना बुना फंदा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो का एक करेंगे, ये दो का एक किया, फिर धागा पीछे कर लेंगे। और देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। ये देखिए नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतारा, धागा अपनी साइड, ये दो का एक कर लेना है। फिर इस फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो का एक कर लेंगे, धागा पीछे। अब देखिए ये जो बिना बुना फंदा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप करेंगे। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक कर लेना है। ये देखिए धागा पीछे। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप करेंगे, लास्ट वाला फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा अपनी ही साइड रहेगा। और देखिए नेक्स्ट एक फंदा सीधा, ये देखिए यहाँ पे एक जाली आने लग गई। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा अपनी साइड रखेंगे जाली डालने के लिए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा अपनी साइड रहेगा, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा अपनी साइड रखेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड रखेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट पहला फंदा छोड़ेंगे और ऐसे स्पेस में आएंगे, जो खाली जगह है यहाँ पे आएंगे और ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है, एक फंदा बनाया, देखिए फिर धागे को ऐसे सिलाई में लपेटेंगे, ये दूसरा फंदा, फिर नेक्स्ट हमें दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक कर लेना है। ये देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट होने लग गया। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए ऐसे नेक्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, ऐसे स्पेस में हमने सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के और तीसरा फंदा इन दोनों को एक साथ बुन के, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर देखिए ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएँगे, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के, तीसरा फंदा इन दोनों को एक साथ बुन के, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर देखिए ऐसे स्पेस में पहला फंदा छोड़ेंगे और देखिए जो खाली जगह है यहाँ पे हमें ऐसे सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के, तीसरा फंदा इन दोनों को एक साथ बुन के, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, फिर एक फंदा बना लेंगे, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के, तीसरा फंदा इन दोनों को एक साथ बुन के, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर देखिए यहाँ पे एक फंदा बनेगा इस तरीके से, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के, तीसरा फंदा इन दोनों को एक साथ बुन के, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। बैक साइड से देखिए जो हमारी सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.